Hello everyone, welcome to the class. तो आज हम लोग सीखेंगे Unit conversion. ओके, तो Unit conversion काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आपको आगे भी काम आने वाला है, whether it could be physics, maths और केमिस्ट्री। जब भी आप numerical सॉल्व करते हैं तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ सकती है, ठीक है। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं किस तरह से यूनिट को कन्वर्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने कुछ लिखा है, kilo, hecto, deca unit, deci, centi, milli. बहुत से लोग इससे फैमिलियर होंगे क्योंकि इसको आप प्रीवियस क्लास में पढ़ चुके होंगे अगर आपने सही से पढ़ाई की है तो, ठीक है। तो इसी को आज हम लोग एक बार फिर से रिकॉल कर लेते हैं क्योंकि मैंने देखा है कि कुछ स्टूडेंट्स को इसकी नॉलेज नहीं होती है या वो ये यूनिट कन्वर्ट नहीं कर पाते हैं सही तरीके से, जिसके कारण उनका जो numerical है वो गलत हो जाता है। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी है, और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करो ताकि उनको भी कुछ आइडिया मिल सके इसके बारे में। और अगर आप हमारे चैनल पर एकदम न्यू हो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले ताकि इसी तरह के इंपॉर्टेंट वीडियोस आप तक रेगुलर बेसिस पे मिलती रहे। और साथ में नोटिफिकेशन बेल भी प्रेस कर लो ताकि जब भी नया वीडियो आता है तो आपको पता चल जाए, ठीक है। तो आओ स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। तो यहाँ पे जैसे कि कुछ टर्म्स लिखे हुए हैं, किलो, हेक्टो, डेका। अब यहाँ पे यूनिट, यूनिट मीन्स ये आपका SI unit है, ठीक है, ये SI unit है। इसके बाद है deci, centi and then milli. Now SI unit जैसे सबका आपको पता होता है, जैसे लेंथ का क्या हो जाता है, लेंथ का यूनिट होता है मीटर, ठीक है। इसी तरह वेट का अगर SI unit हम लोग क्या लिखते हैं, ग्राम लिखते हैं, ठीक है। इसी तरह अगर वॉल्यूम, वॉल्यूम का SI unit लेंगे तो वो लीटर हो जाएगा। अब इसके अलावा आप जितने भी SI unit पढ़ते हैं, जैसे फिजिक्स में आप रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस के SI unit, रेजिस्टेंस का क्या हो गया, ओम, तो सारा SI unit यहाँ पे आएगा, ठीक है। चाहे वो किसी का भी SI unit हो, उसमें आपको कन्वर्ट करना पड़ सकता है SI unit से डेसी, सेंटी, मिली और it could be deca, hecto और किलो, ठीक है। कुछ भी आपको कन्वर्ट कर, करना पड़ सकता है, या तो फिर आपको सेंटी से SI unit में, ठीक है। सपोज एग्जांपल ले लेते हैं, आपको क्वेश्चन में लेंथ दिया हुआ है सेंटीमीटर और मिलीमीटर, ठीक है। अगर मिलीमीटर दिया हुआ है तो आपको मिलीमीटर से कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले SI unit, that is metre. उसके बाद आप कोई सा भी फार्मूला, जो भी उस numerical को करने के लिए फार्मूला, जिस भी फार्मूला का ज़रूरत है, उस पर आप पुट कर सकते हैं वैल्यू। अगर आप SI unit पे पुट नहीं करेंगे वैल्यू, या तो फिर सारा जितना, सपोज़ एक फार्मूला है आपके पास, उसमें आपको सारा जो डाटा गिवन है उसका यूनिट पहले SI unit में कन्वर्ट करना पड़ेगा, उसके बाद आप पुट कीजिए, तब आपका numerical करेक्ट आ जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक को। देखो यहाँ पे सपोज़ तुमको किलो से हेक्टो में जाना है, चलो हम लोग यहाँ पे लेंथ ले लेते हैं। SI unit होता है मीटर, ओके।
तो मीटर लिखे हैं तो इस केस में किलोमीटर हो जाएगा, hectometre, decametre, this is metre, then decimetre, centimetre and millimetre. Okay, अब देखो तो ये हो गया किलोमीटर। चलो यहाँ लिख लेते हैं kilometre, hectometre, decametre, decimetre, centimetre and millimetre. ठीक है, अब देखो सपोज तुमको जाना है किलोमीटर से मीटर में, तो देखो यहाँ पे कितने गैप हैं उसको आपको ध्यान देना है। देख किलो और हेक्टो के बीच में वन गैप, ओके। इसके बाद हेक्टो और डेका के बीच में एक गैप, डेका और यूनिट के बीच में एक गैप। तो जितने गैप उतने टेन इंटू टेन करना है। अगर तुम लेफ्ट टू राइट जा रहे हो, मीन्स किलो से मिली के टूवर्ड्स जा रहे हो, तो तुमको इंटू टेन करना पड़ेगा। सपोज किलो से किलोमीटर से मीटर में कन्वर्ट करना है, तो देखो कितने गैप है, वन टू एंड थ्री। मीन्स वन किलोमीटर को हम लोग into ten to the power three करेंगे तो ये हो जाएगा मीटर। ठीक है, तो तुम बोल सकते हो one kilometre equals to ten to the power three metre, because यहाँ पे कितने गैप है, वन टू एंड थ्री। ठीक है, इसी तरह अगर डेका को मीटर में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर ओनली वन गैप है, तो वन डेकामीटर, वन डेकामीटर ये कितना हो जाएगा, टेन मीटर। ठीक है, तो इसी तरह से अगर तुमको मिली से यहाँ पे आना है, ये तो हो गया लेफ्ट टू राइट। ठीक है, इधर भी वही होगा, मीटर से मिलीमीटर में जाना है तो क्या होगा, into ten to the power one two ten to the power three. यहाँ भी देख सकते हो one metre equals to ten to the power three millimetre. ठीक है, लेकिन अब बात आता है कि अगर हम लोग को स्मॉलर, देखो ये लार्जर यूनिट है, ठीक है, लार्जर यूनिट से स्मॉलर यूनिट की तरफ जा रहे थे, तब इंटू टेन कितना, टेन का पावर उतना होगा जितना कि गैप होगा। ठीक है, अब जब हम लोग स्मॉलर यूनिट से लार्जर यूनिट की तरफ आते हैं तब क्या करते हैं, डिवाइड करते हैं, और प्रोसेस सेम है, डिवाइड कितना से करेंगे, टेन टू द पावर कितना पावर जितना कि गैप है। जैसे देखो मिली से आना है तुमको यूनिट में, तो मिली से यूनिट में जब आओगे तब क्या करना है, डिवाइड करना है। देखो कितने गैप, वन टू थ्री, तो one ten to the power three इतना इंटू करोगे तब तुम्हारा आ जाएगा मिलीमीटर। मीन्स तुम बोल सकते हो one millimetre equals to one by ten to the power three metre, या तो इसको कैसे लिख सकते हो, जब इसको ऊपर लोगे तो ten to the power minus three metre.
ओके, तो काफ़ी इजी था। इसी तरह कोई सा भी ले लो, जैसे देखो सेंटी से तुमको जाना है हेक्टो में, ठीक है, सेंटी से हेक्टो, लेकिन मोस्ट ऑफ द टाइम्स तुमको SI unit पे ही कन्वर्ट करना पड़ेगा। लेकिन अगर सपोज तुमसे कोई पूछ ले कि एक सेंटीमीटर में कितना हेक्टोमीटर होता है, तो क्या करोगे? देखो यहाँ पे फिर से सेम प्रोसेस लगा, वन टू थ्री फोर गैप्स है, तो one centimetre equals to ten to the power one two three four gaps ना, ten to the power four hectometre, ठीक है, ये बोल सकते हो। तो फिर इसको तुम ऐसा लिख सकते हो ten to the power minus four hectometre, ठीक है। तो ऐसे करके unit convert कर सकते हो। अब आ जाओ, ये तो हो गया लेंथ का बात। अब इसमें तुम कोई सा भी यूनिट डाल सकते हो, वॉल्यूम के लिए या तो फिर वेट के लिए। वेट लोगे तो इसका सपोज यहाँ वेट ले लेते हैं, वेट लोगे तो यहाँ पे ग्राम हो जाएगा, ठीक है, ग्राम हो जाएगा, decigram, centigram, milligram, then decagram, hectogram and kilogram. Okay, same process, process same है, बस SI unit बदलेगा और साथ में किलो के बाद जो इसका SI unit है वो ऐड होते जाएगा। क्लियर? तो इसके बाद गलती नहीं होना चाहिए किसी से, ठीक है। इसके बाद वॉल्यूम, वॉल्यूम, वॉल्यूम में हम लोग क्या लेते हैं, SI unit लीटर। तो यहाँ भी सेम प्रोसेस है, decilitre, centilitre, millilitre, decalitre, hectolitre and kilolitre, ठीक है। अगर तुमको किलोलीटर से डेका लीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या हो जाएगा, into ten to the power three, या तो फिर हेक्टोलीटर, हेक्टोलीटर, हेक्टोलीटर से वन हेक्टोलीटर इक्वल्स टू कितना होगा, कितना लीटर होगा, तो देखो one two, two gaps, ten to the power two litre, as simple as that, ठीक है। कुछ भी अब, अब तुमको कुछ भी unit convert करा ले, अगर ये चीज़ पता है kilo, hecto, deca, unit, deci, centi, milli, you can do it easily, ठीक है। तो अब तो ये हो गया कंसेप्ट का बात। अब इसको याद कैसे करें भाई, देखो अगर तुम इसको ऐसे ही याद करना चाहो तो इसको प्रैक्टिस करो, दो से तीन बार लिखो कॉपी में, ये खुद ब खुद याद हो जाएगा, उतना हार्ड है नहीं, ठीक है। याद क्या करना है, ये याद करना है किलो के बाद hecta, hecta then deca, unit, deci, centi, milli, ठीक है। अब इसके बाद भी कुछ लोग होते हैं जिनको निमोनिक्स चाहिए, शॉर्ट ट्रिक चाहिए, ठीक है, तो उनके लिए अब देख लो भाई, तुम भी खुश हो जाओ। वैसे उसकी ज़रूरत तो है नहीं, अगर तुम इसको दो तीन बार प्रैक्टिस करो तो खुद याद हो जाएगा, ठीक है, kilo, hecto, deca, unit, deci, centi, milli. But फिर भी देखो, King Henry died, King Henry died, mother didn't cry.
देखो ये क्या हो गया, King Henry died, mother didn't cried much. इसका मतलब क्या हो गया, देखो यहाँ पे जो ये ट्रिक बनाया है ये लेंथ, लेंथ के अकॉर्डिंग बनाया है, ठीक है। इसको अगर ये न्यूमोनिक्स याद करते हो तो लेंथ को कंसिडर करके करना, ठीक है। तो देखो के से किलो, इसका फर्स्ट टर्म के एच, अब यहाँ से इस, ये हो जाएगा hecto, okay, D for deca, M, M for metre, D deci, C centi and M milli. अब देखो यहाँ, यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे देखो भाई दो डी आ जा रहा है, यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो सकता है, D for deca and D for deci. तो इसको कैसे याद करो, देखो डी के बाद क्या आ रहा है सी, तो डी के बाद सी डेसी, डी के बाद सी आ रहा है डेसी, इस तरह से इसको कनेक्ट कर सकते हो, याद कर सकते हो, ठीक है। मैं इसको ऐसे याद करता हूँ, डी के बाद क्या आ रहा है सी आ रहा है, देन डेसी, और यहाँ पे डेका आ जाएगा। तो अगर याद नहीं होता है वैसे तो इसको तीन चार बार लिखो, ये खुद याद हो जाएगा, फिर भी याद नहीं होता है तो ये निमोनिक्स तुम्हारे पास है, इस तरह से इसको याद कर सकते हो, King Henry died, mother didn't cry much, okay. अब यहाँ से किलो हेक्टो डेका, अब यहाँ पे देखो मीटर, यहाँ पे लेंथ के लिए मैंने कंसिडर किया था तो ये मीटर हो गया, अगर वॉल्यूम के लिए होगा तो लीटर होगा, वेट के लिए होगा ग्राम होगा, ठीक है। तो वीडियो को लंबा नहीं करते हैं, तो होप सो कि तुमको आज का क्लास पसंद आया, पसंद आया तो क्लास को लाइक करो, शेयर करो और इसी तरह हमारे साथ बने रहो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए take care and keep watching.